दूसरी चीज़ क्या है? Qana'at. आदमी को मालूम हो उसको रुकना कब है। ज़िंदगी में आदमी को मालूम हो सब है मेरे पास, अब रुकना है, लेकिन आदमी नहीं रुक पाता है। एक कंपनी से दो कंपनी, दो कंपनी से तीन कंपनी, फैक्ट्री से दो फैक्ट्री, इंटरनेशनल से इंटरनेशनल, आदमी दौड़ता रहता है, दौड़ता रहता है, दौड़ता रहता है, यहाँ तक कि पाँव ठोकर लग के गिरता है तो कहाँ? कब्र में। दुनिया, जिंदगी खत्म। वो कुछ कर नहीं पाता है, वो उसी में लगा रहता है चक्कर में कि बढ़ाने के, बढ़ाने के, बढ़ाने के चक्कर में कब रुकना उसको मालूम नहीं है। इतना होता है कि उसकी ज़रूरत से बहुत ज़्यादा था, लेकिन कभी उसको सुकून से खाने नहीं मिला, कभी उसको सुकून से सोने नहीं मिला। उसके पास जितने काम करने वाले हैं वो सब जाके घर पे आराम से रात को सो रहे हैं, ये रात को दो बजे तक अकाउंट की किताब चेक करते बैठा है। उसकी कंपनी में काम करने वाले वक्त पे खा रहे हैं, लेकिन ये बस सब मीटिंग में बैठा हुआ है, इसमें बैठा हुआ है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, खाने नहीं मिल रहा उसको। तो दुनिया की चाहत एक इंसान के चैन और सुकून को ख़राब करती है। दुनिया के माल मता इंसान को सुकून नहीं दे सकते हैं। पैस-, जो आदमी समझता है कि पैसे से सुकून और चैन मिलता है, दुनिया का सबसे बेवकूफ़ आदमी हो। माल और दौलत से, पैसे से सुकून और चैन नहीं मिलता है, बल्कि देखने में ये आया है कि कितनों की ज़िंदगी का सुकून उससे ख़राब हुआ मिलने के बाद। पैसा बुरा भी नहीं है, लेकिन पैसा वो ज़रूरत नहीं जिसके बगैर इंसान सुकून नहीं पा सकता है। अगर ऐसा होता तो नबियों के घरों में कभी सुकून नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में माल और दौलत नहीं, लेकिन चैन और सुकून है। तो ये दूसरा मसला यानी इलाज ये है कि आदमी Qana'at इख्तियार करे, उसको मालूम हो अल्लाह ने जितना दिया है मेरे लिए बहुत है। वो ज़िंदगी की दौड़ में रुकना जानता हो, ये नहीं कि मरने तक दौड़ता रहे। अचीव बहुत सारे लोग कर लेते हैं जो करना है उनको, लेकिन रुकते नहीं और ज़िंदगी के मकासिद को छोड़ देते हैं और ऐसी चीज़ों में लगे रहते हैं जो ज़िंदगी का मकसद नहीं है। आदमी को चाहिए कि उसके सामने ज़िंदगी का मकसद हो। बाज़ औक़ात वसाइल में इतना दौड़ते रहते हैं कि मकासिद फौत हो जाते हैं, मीन्स के पीछे इतना दौड़ते हैं कि गोल्स रह जाते हैं। यह आदमी को याद रखना चाहिए कि मेरी ज़िंदगी की ज़रूरत क्या है, मेरी ज़िंदगी का मकसद क्या है। मकसद के लिए ज़रूरत कुर्बान हो सकती है, ज़रूरत के लिए मकसद कुर्बान नहीं हो सकता है। ये जिस इंसान ने समझ लिया वो कामयाब है। मकसद को ज़रूरत पर तरजीह दी जा सकती है।
लेकिन ज़रूरत को मकसद पर नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल-गिना फ़िल क़ल्ब वल फ़क़्रु फ़िल क़ल्ब। मालदारी दिल में होती है और फ़क्र फ़ाका भी, मुफलिसी भी दिल में होती है। फ़कीर होने का एहसास अंदर होता है, मालदार होने का एहसास भी अंदर होता है। एक मालदार आदमी भी अपने से दस गुना मालदार के बाजू बैठता है तो अपने गरीब होने का एहसास उसको होता है कि इससे मैं गरीब हूँ, इसके पास क्या क्या है, मेरे पास कुछ भी नहीं, इसके जैसा नहीं मेरे पास। तो इसके पास है, लेकिन इसके पास ना होने का एहसास क्यों? मालदार क्यों देख के हुआ। और एक गरीब आदमी, उसको एहसास होता है मेरे पास जितना चाहिए मेरे पास है, बीवी ने खाना खाया, बच्चों ने खाया और खुशी खुशी बैठे हुए हैं, नमाज पढ़ ली हमने और अल्लाह कल देगा, जिसने आज दिया वो कल भी देगा। कभी ऐसा भी होता है कि कुछ नहीं है लेकिन आज का हुआ ना, कल का कल देखेंगे। ऐसे भी लोग दुनिया में हैं, नहीं ऐसा नहीं है, ये फर्जी लोग नहीं है, वाकई ऐसे लोग दुनिया में हैं। तो ये गिना कल्ब में होती है और फ़क्र भी कल्ब में होता है। मन कान अल-गिना फ़ी क़ल्बिही ला यदुर्रुहु मा लक़िया मिन दुनिया, जिसकी मालदारी उसके दिल में है, दुनिया में जो भी हालात उस पर आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको। जिसकी मालदारी उसके दिल में है, दुनिया में कैसे भी हालात आए फ़र्क नहीं पड़ता उसको। वमन कान अल-फ़क़्रु फ़ी क़ल्बिही फला यु फला युग़नीहि मा उक्तिर लहू फ़िद दुनिया, और जिसके दिल में ही फ़कीरी हो, जिसका दिल ही मोहताज हो, मोहताजी के एहसास में मुब्तला बीमार हो, दुनिया में कितना भी उसको मिले कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दुनिया में से कितना भी दे दिया जाए उसका एहसास ख़त्म ही नहीं होता। कल दस हज़ार तनख्वाह थी, सोचता था बीस हज़ार हो जाए बहुत खुश, आज पचास है लेकिन आज सोचता पचास भी काफ़ी नहीं है, और चाहिए। कल इतना था, आज कल किसी के यहाँ काम करता था, आज उसके यहाँ पचास आदमी काम करते हैं, लेकिन अगर पलट के देखे तो ऐसा लगता है कि उसमें मैं खुश था, आज खुश नहीं हूँ, उसमें सुकून था, आज सुकून नहीं है। कितने लोगों का हाल ऐसा है। तो अंदर जो हिर्स होती है ये इंसान के चैन सुकून को खराब करती है। और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए। वो ऐसा इंसान है जो पानी पी रहा है लेकिन प्यास बुझती नहीं। तो आप सोचिए, उसको आप पानी पिला दें कितना भी, वो पीने से तकलीफ तो हो जाएगी, पेट भरने का एहसास होगा, लेकिन प्यास बुझने का एहसास नहीं होगा। कितने मालदारों का ये हाल होता है। आपने फरमाया व इन्नमा यदुर्रु नफ्सहु शुहुहा, आदमी को उसकी लालच नुकसान पहुंचाती है। लालच फायदा देती नहीं, उसकी लालच उसको नुकसान पहुंचाती है। इमाम अन-नसई ने इसको रिवायत किया और इब्न हिब्बान ने भी।